हेलो गाइस एंड आज का वीडियो होने वाला है बहुत ही स्पेशल क्योंकि आज हम लोगों ने पहले बार चॉपर बुक किया शिमला से चंडीगढ़ के लिए, क्योंकि हर बार हम लोग बाई रोड जाते थे एंड अभी मेरे सर में दर्द देता था हर बार चार घंटा ट्रैवल करके बाई रोड, तो पहले बार हम लोगों ने सीधा चॉपर बुक किया है शिमला से चंडीगढ़ के लिए। तो ये फर्स्ट टाइम होने वाला है इस हेलीकॉप्टर में। आपको दिखाऊंगा कितना बड़ा है और बहुत ही तगड़ा, आपको पूरा यहाँ पे हेलीकॉप्टर का आपको एक एक चीज दिखाने वाला हूँ। तो आज का स्पेशल व्लॉग पूरा एंड तक देखना, वन मिलियन लाइक कर दो। अभी हम लोग निकल रहे हैं शिमला एयरपोर्ट के लिए। अभी मैं होटल में रुका हूँ यहाँ पे, क्लार्क होटल, बहुत ही बहुत ही गाइस पुराना है, 1989, इतना 200 साल पुराना होटल है, बहुत सेक्सी है। इधर रुके हैं, अभी निकलने वाला हूँ थर्टी मिनट्स में मैं यहाँ से, क्योंकि एक बजे मेरा चॉपर यहाँ पे टेक ऑफ कर देगा, तो मुझे बारह बजे वहाँ पे पहुंचना है। और यहाँ से दस किलोमीटर है, लेकिन दस किलोमीटर भी गाइस बहुत ही मतलब ऐसे ऐसे घुमा घुमा के यार बहुत ही टर्न है, सर में दर्द देता है, ऐसे ऐसे गाड़ी घूमते रहती है। स्ट्रेट रोड तो है नहीं पूरी शिमला में, तो बहुत प्रॉब्लम होता है। तो अभी हम लोग को निकलना है एयरपोर्ट के लिए शिमला। भाई first time experience in chopper, मजा आ जाएगा इस वीडियो एंड तक देखना। चलो एयरपोर्ट पे चेकआउट कर लिया होटल से, अभी शिमला मॉल रोड पे हम लोग वॉक कर रहे हैं। अभी यहाँ से जाना है नीचे लिफ्ट, वहाँ से टैक्सी लेना है, क्योंकि जो होटल का टैक्सी था वो आधा घंटा लेट था, तो इसीलिए हम लोग नीचे से जाके ले रहे हैं टैक्सी।
बहुत दूर है भाई।
तो मज़ा आ जाने वाले गाइस। चलो फटाफट यहाँ से नीचे चलते हैं। मॉल रोड से बहुत दूर बहुत दूर तक चलना है मेरे को, फिर नीचे जाना है लिफ्ट से। अभी हम लोग एयरपोर्ट पहुंच चुके हैं एंड एयरपोर्ट में एक घंटे पहले ही पहुंच गया था, एक घंटा यहाँ पे अभी बैठे हुए हैं क्योंकि फ़्लाइट ट्वेल्व थर्टी को था, ठीक है। तो अभी दस मिनट और बचा है फ़्लाइट के लिए। तो चलो चौप आने चौपर आ चुकी है, आ चुकी है, बस जाना है अंदर मस्त।
आने वाली है बस। हाँ। और एकदम मस्त मज़ा आने वाला है।
अब देखो मज़ा आ जाएगा। अभी आधे घंटे में चंडीगढ़ पहुंच जाएंगे, चार घंटे गाइस, और आधे घंटे में पहुंचने वाले हैं। यहाँ का एयरपोर्ट आपको दिखाता हूँ, देख सकते हो आप लोग, यहाँ का एयरपोर्ट कुछ ज़्यादा बड़ा नहीं है, ठीक है, इतना ही एयरपोर्ट है।
चलो यार।
सामने से एंट्रेंस है और ये रहा एंट्रेंस अंदर जाने का, और वो रहा एयरपोर्ट का। बहुत छोटा एयरपोर्ट है, इसलिए यहाँ पे चॉप यहाँ पे फ़्लाइट्स इसलिए आते नहीं है, सिर्फ चॉपर ही रहते हैं। तो मज़ा आने वाला है गाइस आज चॉपर में, मज़ा ही आ जाएगा, खाली आधे घंटे में पहुँच जाएंगे चंडीगढ़।
आज तो बस चीर देंगे।
चार घंटे में सर दर्द देता है यार।
वही तो।
तो गाइस देखो चॉपर, आपका वीडियो दिखाऊंगा चॉपर। गाइस आप लोग देख सकते हो ये रहा अपना चॉपर सामने रखा हुआ है। अभी चेकिंग हो गई है मेरी, अभी हम लोग जाएंगे चॉपर में और पूरा का पूरा एयरपोर्ट खाली है, देख लो, कोई और कोई फ्लाइट नहीं है ना हेलीकॉप्टर है, सिर्फ एक ही चॉपर है। तो इससे और वो रहा अनुराग चेकिंग करा रहा है, अपना बेल्ट लगा रहा है, और अपना चॉपर तो यहीं पर है। तो फटाफट अनुराग आ जाए, फिर हम लोग यहाँ से गेट से बाहर जाए।
ओके गाइस तो लोकेश अभी यहाँ पे जा रहा है। और लोकेश कैसा लग रहा है?
नॉर्मल बना हुआ
अच्छा पानी दो। चलो तो ये अपना।
चॉपर यहाँ पे रेडी है गाइस, अभी सिर्फ पायलट्स चेक कर रहे हैं, सब कुछ डन है, क्लियर है, क्योंकि अभी चॉपर टेक ऑफ करने वाला है यहाँ से शिमला से। और गाइस हम लोग चार घंटे का जो रास्ता है सिर्फ तीन घंटे में कवर कर, सॉरी थर्टी मिनट्स में कवर करेंगे। एंड इसके लिए हम लोगों ने बहुत ज़्यादा पैसा पे किया है इस चॉपर के लिए।
सो गाइस यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही बड़ा चॉपर है गाइस। यहाँ पे ये चॉपर में सेवन से एट मेंबर्स एक बार में आ सकते। चलो मैं आपको थोड़ा व्यू दिखाता हूँ पास से चॉपर का। यहाँ पे देख सकते हो गाइस ये अपना चॉपर, ये सिर्फ गाइस शिमला में और चंडीगढ़ के लिए यूज़ होता है चॉपर। और मनाली का एक दूसरा है, आप लोग देखोगे वो इससे भी बहुत ज़्यादा बड़ा है गाइस। और ये थोड़ा पुराना चॉपर है, लेकिन जो मनाली का है गाइस वो बहुत ही ज़्यादा न्यू न्यू मतलब अभी अभी नया वाला चॉपर है। बहुत तगड़ा है गाइस ये चॉपर, इतना बड़ा था यार, मज़ा आ गया। थर्टी मिनट्स में हम लोग सीधा पहुंचने वाले हैं शिमला से चंडीगढ़ के लिए, जो चार घंटा लगता है यार पूरे माउंटेन्स के बीच में जाने से। बहुत ज़्यादा सर में दर्द देता है मेरे और मेरा पूरा हालत ख़राब हो जाता है। तो ये चॉपर में हम लोग सिर्फ पहुंचने वाले थर्टी से ट्वेंटी मिनट में। चॉपर रेडी है गाइस टेक ऑफ करने के लिए शिमला से चंडीगढ़ के लिए। एंड फर्स्ट टाइम है तो मज़ा आ रहा है गाइस बहुत ज़्यादा। देखो अभी मैंने फर्स्ट टाइम चॉपर में बैठा हूँ इसलिए मेरे को मज़ा आ रहा है गाइस, क्योंकि फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ कैसे चॉपर वर्क करता है और कैसे फ्लाई होता है। और अभी हम लोग यहाँ से टेक ऑफ करने वाले हैं शिमला से चंडीगढ़ के लिए। पूरे माउंटेन्स के ऊपर से जाएंगे गाइस, पहाड़ ही पहाड़, बहुत बड़े बड़े पहाड़ है शिमला के और मज़ा आ जाएगा आज का तो व्यू गाइस। रनवे पे आ चुका है गाइस यहाँ पे चॉपर, अभी सीधा टेक ऑफ करेंगे गाइस। देखो धीरे धीरे यहाँ पे स्पीड बढ़ते जा रही है फैन की यार, पंखा एकदम स्पीड में घूम रहा है और मेरे को डर लग रहा है गाइस, उठने वाले हम लोग आसमान में ऊपर जाने वाले, क्योंकि यहाँ पे बहुत, ओह माय गॉड गाइस आगे निकल चुके हैं, स्पीड बढ़ रही है, स्पीड बढ़ रही है, अभी ऊपर उड़ने वाले गाइस। और देख लो स्पीड यहाँ पे इंक्रीज हो रही है। ओ भाई ऊपर उड़ गए हैं, उड़ गए हैं गाइस। और, और यहाँ पे देखो हम लोग ऊपर आ चुके हैं गाइस, देख सकते हो यहाँ से कितना व्यू आ रहा है गाइस, बहुत प्यारा। और नीचे मुझे डर भी लग रहा है क्योंकि चॉपर गाइस ऐसा है कि मतलब Helicopter इधर उधर हिलता है तो भाई बहुत डर लगता है। फर्स्ट टाइम तो मेरे को डर लग रहा है गाइस, ठीक ठाक यहाँ से सेफ पहुँच जाए बस चंडीगढ़। भाई कितना खतरनाक व्यू आ रहा है, देख रहे हो कितने बड़े बड़े पहाड़ है। और जो हमारे नीचे अगर आप लोग देखोगे ना, यहाँ से देखो कितना प्यारा व्यू आ रहा है गाइस पूरा शिमला का, बहुत बड़े बड़े पहाड़ है और डर भी लग रहा है मेरे को यहाँ। और गाइस यहाँ पे चॉपर में एक अलग ही सीन हो गया, एक चीज़ ऊपर से गिर गई जो देख के मेरा हालत ख़राब हो गया। इसमें से गाइस एयर पासिंग के लिए जो ऊपर से नीचे गिर, यहाँ पे देखो गाइस ये है जो ऊपर से नीचे गिर गया और मेरी हालत ख़राब हो गई। ये क्या हो गया चॉपर में, मेरे को डर। लेट्स गो, फाइनली हम लोग चंडीगढ़ एयरपोर्ट पहुंच चुके हैं। गाइस ये एयरपोर्ट मिलिट्री एयरपोर्ट है और प्लस कमर्शियल एयरपोर्ट भी है, मतलब यहाँ पे मिलिट्री बेस भी है। साइड में देख सकते हो पूरे मिलिट्री के जितने भी फ्लाइट्स रहते हैं पूरे मिलिट्री के यहीं पर है। तो यहाँ पे अभी हमारा चॉपर लैंड होने वाला है एंड अभी हम लोग लैंड करने वाले हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हो विंडो से जितने भी आपको ये हेलीकॉप्टर्स एंड यहाँ पे गाइस फ्लाइट बड़े बड़े प्लेन्स दिख रहे हैं, सारे के सारे ये मिलिट्री के जितने भी देख रहे हो ना ये साइड, ये पूरे मिलिट्री के प्लेन्स है जिसमें गाइस हैवीली वेपन्स लोडेड है। मतलब ये पूरा मिलिट्री का आइडिया है। एंड यहाँ पे वीडियो शूट करना ज़्यादा अलाउड नहीं है, मतलब थोड़ा बहुत आप लोग शूट कर सकते हो, पूरा ए टू जेड यहाँ पे शूट नहीं कर सकते हो। देखो ये मिलिट्री के पूरे पूरे प्लेन है, बहुत बड़े बड़े। एंड अभी हम लोग लैंड करने वाले हैं। देखो गाइस यहाँ पे देख सकते हो आप लोग, शेडो देख सकते हो मेरे हेलीकॉप्टर का। अभी हम लोग लैंड करने वाले हैं। एंड मेरे को लिटरली आइडिया नहीं है एक चॉपर कितना सेक्सी लैंड करता है, क्या फील होती है गाइस। लैंड होने वाली है हमारी चॉपर। थ्री टू वन गाइस एकदम पूरा स्पीड कम हो चुका है एंड फाइनली हम लोग हो चुके हैं गाइस यहाँ पे बिल्कुल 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 लैंड हो चुके हैं। यहाँ पे देख सकते हो लैंड हो गए हम लोग चंडीगढ़ एयरपोर्ट पे और देखो सेफली लैंड हो चुके। सो गाइस अपनी चॉपर हो चुकी है लैंड फाइनली और मैं उतर चुका हूँ यहाँ पे चंडीगढ़।
सो गाइस अभी हम लोग पहुँच चुके हैं चंडीगढ़ और यहाँ पे अभी मेरी कार आ रही है, उसके लिए हम लोग वेट कर रहे हैं। और पीछे देख सकते हो अपना चॉपर, भाई बड़ा सेक्सी था यार, मज़ा आ गया चॉपर में जाके। एंड कुछ कांड भी हो गया, ऊपर से वो गिर गया ना, बड़ा भाई डर लग गया मेरे को। तो चलो अभी मेरी गाड़ी आने वाली है, उसका वेट करते हैं, उसके बाद यहाँ से निकलेंगे फटाफट।